अवेद खरनन मौमल में फलहाल सीम हेमन सोरेन से पूश्टाश नहीं होगी आज एक बार फिर सीम आवास में यूपिय वधायकों का जुटान होगा उधर प्रदेश भर से आकर राजधानी में टेरेज जेमेम कारेकरताओं को सीम हेमन सोरेन संबोधित करेंगे और इसके साथ सभी सत्ताधारी वधायकों को भी सुबह 12 बजे सीम आवास बुलाया क्या है सीम वधायकों को संबोधित कर उन्हें अपने अपने शेत्र लौट जाने को कह सकते हैं कारेकरताओं को भी अपने घर लौटने के लिए यूपिय गडबंधन के नेता कहेंगे तो अपने अपने शेत्र लौट जाने को कह सकते हैं मुखे मंत्री हेमन सोरेन आज सीम आवास पर जो वधायक डटे वे हैं और जो कारेकरता राज्य भर से आए हैं उनको संबोधित करेंगे मुखे मंत्री हेमन सोरेन और उन्हें वापस लौटने को कहेंगे किसले के दो सहाँ करेंगे प्ली का यहाशी करेंगे मुख भर जन्हें मुख जन्हें जन्हें किसले दो जन्हें जन्हें और सेयोगी विपिन उपादिया हैं हमारे साथ इसका जुड़ेवे हैं विपिन आज देखें सीम जो कारिकर्ता कल से डटेवे हैं जो विधायक हैं उनको संबोधित करेंगे और ये आक्रह होगा उनका की जो राज्य भर से कारिकर्ता जुटे हैं वो अपने पने शेत्र में वापिस लौट जाए आजिया हैं गहमा गहमी का दौर था और पूरे दिन जब तक मुख्यमंतरी के साथ एडी ने एडी दफ्तर में पूछ दाज की तब तक पूरा जो यूपिये का कुन्बा था वो मुख्यमंतरी आवास पर मुख्यमंतरी तक पहुचानी की कोशिस कर रहे थे तो इसी कड़ी में कल जब देर रात मुख्यमंतरी से पूछता है समाप तो ही वो मुख्यमंतरी अपनी पत्नी कलपना सोरिन के साथ एडी देफ्टर्स निकल कर सीधे वो मुख्यमंतरी आवास पहुचे जहाँ पूरे दिन से यूपीय की जो पूरी टीम थे जो उनके कैबिनेट के मिनिश्टर्स थे जो उनके सयोगी विधायक थे जो गटबंदन के प्र पूरे राज्य भर से आए हैं तो उनको मुख्यमंतरी एड्रेस करेंगे ताकि जिन उमीद के साथ कारे करता है इस संकट गड़ी में अपने नेता का मनोबल बढ़ाने के लिए रायधानी पहुचे थे ऐसे में उन तक मुख्यमंतरी अपनी बातों को पहुच पहुच आए जो एक मैसेज देने की कोशिस होगी कि अभी की जो अटमान परिस्तितियां बनी है उसमें किस तरीके से कारे करता खुद को एक जुट और सम्मेट के रखते हुए मजबूती के साथ पार्टी का ज़ंडा बुलंद करें तिन तमाम चीजों को लेकर मुख्यमंतरी का अज ए शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए आपका विपिन